गूड मारणिंग श्टूडेंट्स वेलकम टुदन ए अंलाइन क्लास आज हम फर्ष्ट मैस की वरक्षीट करेंगे कल आपनी शेप नीम करा था है ओके तो आज हम शेप सनीम की मैचिंग करेंगे हमरा फर्ष्ट को रादादाइग दादादादाद circle and circle की spelling क्या होती है c-i-r c-l-e circle then second picture हमारी किस चीज़ की है red triangle red triangle red triangle की spelling क्या होती है r-e-c-t-a-n-g-l-e red triangle okay and third picture हमारी किस चीज़ की है third picture हमारी है square squares आपको पता है square क्या होते है all sides are equal जिसकी side sides क्या होती है equal होती है very good then third picture हमारी कौन सी है star star की spelling s-t-e-r star okay next picture triangle triangle की कितनी sides होती है three one two three okay and यह closed figure होती है इसकी spelling क्या होती है t-r-i-e-n-g-l-e triangle आप इसको triangle के साथ match करेंगे next picture आप की है oval oval की spelling o-v-a-n oval oval से आप इसको match करेंगे okay तो यह आपकी complete है इसको आप match करेंगे आप एक बार फिर से देख लेजे magic कैसे होईगी circle drag triangle square star triangle oval okay इस तरह आप इसको match करेंगे and second worksheet हमारी है English की कल हमने English में colors name करे थी आज हम उसको fill करेंगे pictures को देखके okay write the colors name देखो first जो आपे question है वो क्या है हमारा the first question है the sun is dash sun किस कलर का होता है yellow okay तो आप sun को क्या लिखोगे yellow the tree is dash tree किस कलर को होता है pear किस कलर को होता है green तो यहापे आप क्या फिल करोगे green the cloud is cloud किस कलर की होता है blue यहापे cloud किस कलर करेंगे आपको blue तो यहापे आप blue फिल करोगे okay fourth the apple is एपल किस कलर को होता है, red, okay, r-e-d, red, fifth, the orange is, orange, orange किस कलर को होता है, orange, okay, the hair is dash, आपके hairs है, जो आपके बाल है, वो किस कलर की है, black, तो हम आपके लिखेंगे, black, b-l-e-c-k, black, okay, seventh, the chocolate is, chocolate किस कलर की है, brown, and the last, the dress is, dress किस कलर की है, pink, okay, तो यह आपकी English की वक्षिट है, इससे आपका अपनी English की नोटबुक में complete करना है, third अक्षिट हमारी Hindi की है, कल हमने A की मांत्रा पढ़ा था, आज हम A की मांत्रा को चित्र के साथ पढ़ेंगे, और उसको देखेंगे, okay, देखो, यहापे जो पहला चित्र दे रखा है, वो किस चिचका है, साथ, आपके एक ही मांत्रा, ब, सेब, हमारा पहला क्या है, सेब, okay, and second, नेत्र, हमारा सेब क्या है, नेत्र, थाड, मेगा, फोर्थ, पेड, फिफ्थ, गेंद, यह सब में हमारी कौन से मांत्रा यूज हुई है, एकी मांत्रा, okay, साथ, साथ, एकी मांत्रा, ब, सेब, ऐसे, okay, तो यह आपको अपनी हिंदी की नोट बुक में कम्प्रीट करना है, ओकी, and यह वर्प करने के बाद आपको अपनी स्कूल में कौपी चक्राने के लिए समिट करना है, ठेंक यू,